दोस्तों, आप लोग भारत द्वारा खरीदे जाने वाले एम एस सिक्सटी हेलीकॉप्टरों के बारे में तो सुने ही होंगे। ये वही हेलीकॉप्टर है जिसे पूर्व अमेरिकी प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के फरवरी 2020 में भारत के दौरे के दरमियान भारत और अमेरिका के बीच में समझौते के तहत खरीदा गया था। इवन रिपोर्ट के मुताबिक पिछले साल के मध्य में भारत को अमेरिका की तरफ़ से इन हेलीकॉप्टरों का डिलीवरी भी किया गया। और अब बताया जा रहा है कि पहले बैच के तीन MH sixty helicopter Bharat को इसी साल के June July में मिल सकता है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को भारत द्वारा खरीदा हुआ इन mh-60 romeo helicopter के बारे में ही बताऊँगा और साथ ही साथ ये भी बताऊँगा कि भारत हेलीकॉप्टरों को लेकर और क्या क्या प्लान को आगे बढ़ा रहा है और कैसे ये mh-60 helicopter भविष्य के लिए Indian Navy के ताकत को मज़बूत करेगा। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। तो दोस्तों, जब साल 2020 में तब के अमेरिकी प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप भारत के दौरे पे आए थे, तब भारत और अमेरिका के बीच में मेगा डिफेंस डीलों के ऊपर हस्ताक्षर हुआ था। और दोस्तों, ऐसे ही डिफेंस डीलों में चौबीस M H sixty R Romeo helicopter भी शामिल है। बेसिकली इसे एंटी सबमरीन वॉरफेयर हेलीकॉप्टर के रूप में देखा जाता है, पर ये एक Multi-Role Helicopter है जो एंटी शिप, एंटी सबमरीन मिशनों के साथ साथ कई तरीके के अन्य मिशनों को भी अंजाम दे सकता है। और हाल ही में डिफेंस अधिकारियों की तरफ़ से जानकारी दिया गया है कि भारत की तरफ़ से अमेरिका से खरीदा हुआ चौबीस हेलीकॉप्टरों में से पहले तीन हेलीकॉप्टर संभावित इसी साल के जुलाई महीने के मध्य तक भारत में आ सकता है, जबकि भारत की तरफ़ से Russia से जो दस Kamov Ka-31 early warning हेलीकॉप्टरों को खरीदा जाएगा, वो भी फ़िलहाल अंडर प्रोसेस है। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि 24 हेलीकॉप्टरों में से पहले तीन हेलीकॉप्टरों की डिलीवरी तो पिछले साल के जुलाई महीने में ही अमेरिका के द्वारा Indian Navy को कर दिया गया था और इसका इस्तेमाल फ़िलहाल अमेरिका के Pensacola, Florida और San Diego में इंडियन पायलट और अन्य क्रू को ट्रेन करने के लिए किया जा रहा है। दोस्तों, ये Navy के जो हेलीकॉप्टरों का डील है, ये दशकों में Navy के लिए खरीदे जाने वाले पहले बड़े हेलीकॉप्टर है जिसका इस्तेमाल Navy के सरफेस शिपों के ऊपर किया जा सकेगा। अधिकारियों की तरफ़ से यह भी जानकारी दिया गया रहा है कि हेलीकॉप्टरों को मध्य जून से लेकर मध्य जुलाई के दरमियान भारत में लाने का तैयारी किया जा रहा है और संभावित इन हेलीकॉप्टरों को सबसे पहले Kochi में ही स्टेशन किया जाएगा। जबकि दूसरी तरफ़ और एक सेपरेट डील के तहत Kamov Ka-31 early warning हेलीकॉप्टरों को भी एक्वायर करने का प्रोसेस डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल के सामने है। दोस्तों, इस प्रोसेस में जो कॉन्ट्रैक्ट नेगोशिएशन के लिए एक टीम को गठन किया गया है वो नवंबर 2020 में ही तैयार हो चुका है, जबकि इसके कॉमर्शियल बिड को पिछले साल के सितंबर महीने में ओपन किया गया था। कुछ रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल भी इससे पहले जारी हुआ था और करंटली इन सभी चीजों को रिव्यू किया जा रहा है। माना जा रहा है कि दोस्तों, इन हेलीकॉप्टरों को indigenous aircraft carrier INS Vikrant के ऊपर डिप्लॉय किया जाएगा। दोस्तों, जानकारी के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप के विजिट के दरमियान इन हेलीकॉप्टरों को खरीदने के लिए भारत और अमेरिकी कंपनी लॉकहीड मार्टिन के बीच में 2.2 बिलियन डॉलर के डील के ऊपर हस्ताक्षर हुआ था।
और एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि साल 2025 तक सभी हेलीकॉप्टरों का डिलीवरी अमेरिका के द्वारा भारत को कर दिया जाएगा। जबकि इन हेलीकॉप्टरों में कई तरीके के इंडिया स्पेसिफिक मॉडर्नाइजेशन किया गया है और कई तरीके के यूनिक इंडियन इक्विपमेंट और हथियारों को भी नेवी के आवश्यकताओं के रूप में इसमें लगाया जा रहा है। दोस्तों, Indian Navy को करंटली ऐसे बड़े और ताकतवर हेलीकॉप्टरों का काफ़ी अधिक आवश्यकता है क्योंकि Indian Navy के जो फ्रंटलाइन जहाज़ है, उनमें ऐसे हेलीकॉप्टरों का काफ़ी कमी है। और नेवी के तरफ़ से कई तरीके के बड़े जहाजों को निर्माण किया जा रहा है जो आने वाले कुछ सालों के अंदर नेवी में ऑपरेशनल हो जाएगा और ऐसे जहाजों में ऐसे हेलीकॉप्टरों का काफ़ी अधिक आवश्यकता था, जबकि इन आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए नेवी के एक 111 नेवल यूटिलिटी हेलीकॉप्टरों को खरीदने का भी टेंडर था, जो कई कारणों में डिले चल रहा है। इवन दोस्तों, माना जा रहा है कि 111 नेवल Multi-Role Helicopter के टेंडर भी स्क्रैप हो सकता है, जबकि India इसके ऑल्टरनेटिव के स्वरूप स्वदेशी हेलीकॉप्टरों को देख रहा है और स्वदेशी रूट में इन हेलीकॉप्टरों को बड़े मात्रा में Indian Navy के लिए भविष्य में खरीदा जा सकता है। पर उस डील को संपूर्ण करने से पहले एक तरीके से देखें तो ये 24 M S sixty Romeo helicopter Indian Navy के काफ़ी अधिक आवश्यकताओं को पूरा करने के साथ साथ एक तरीके से बहुत बड़ा सपोर्ट के हिसाब से भी आगे आएगा। जबकि दोस्तों, इसके अलावा भी 123 और हेलीकॉप्टरों को भी खरीदने का एक टेंडर था जिसे नेवल Multi-Role Helicopter कहा जाता है। रिपोर्ट के मुताबिक इसमें भी डिले चल रहा है और India इस डिले को एक तरीके से काउंटर करने के लिए पिछले साल 24 लाइट हेलीकॉप्टरों के भी लीज लेने का एक रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन जारी किया था। बेसिकली mh-60 romeo हेलीकॉप्टरों का इस्तेमाल करके Indian Navy के फ्रंटलाइन जहाजों में तैनात हुए सी किंग 42 और 42 ए हेलीकॉप्टरों को रिप्लेस किया जाएगा। दूसरी तरफ़ जो पहला इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर है, उसमें भी ऐसे ही एंटी सबमरीन वॉरफेयर कैपेबिलिटी वाले हेलीकॉप्टरों का आवश्यकता था, जो mh-60 के द्वारा काफ़ी हद तक पूरा हो सकता है। जबकि जो के ए थर्टी वन हेलीकॉप्टरों को खरीदा जाएगा, वो संपूर्ण रूप में इंडियन एयरक्राफ्ट कैरियर के लिए ही है, जो early warning प्लेटफॉर्म का काम करेगा। इवन ऑलरेडी इस तरीके के प्लेटफॉर्म Indian Navy के द्वारा इस्तेमाल भी किया जा रहा है। दोस्तों mh-60 हेलीकॉप्टरों को अगर देखा जाए तो इसे यूटिलिटी मेरीटाइम हेलीकॉप्टर कहा जाता है, जिसका निर्माण का काम लॉकहीड मार्टिन के सिकोर्स्की एयरक्राफ्ट के द्वारा किया गया है। बेसिकली इसे फ़र्स्ट फ़्लाइट 1979 में किया गया था, लेकिन इसे इंट्रोड्यूस 1984 में किया गया है और इसके कई तरीके के मॉडल है और इसे कई सारे नामों से भी जाना जाता है, जैसे कि एस एस सिक्सटी या M S sixty Seahawk. इन हेलीकॉप्टरों को अमेरिकी आर्मी के US sixty Black Hawk helicopter के तर्ज पे ही नेवी के लिए मल्टी मिशन पर्पोज में डिज़ाइन और डेवलप किया गया था। जबकि अगर प्लेटफॉर्म को देखा जाए तो ये सिकोर्स्की एस सेवेंटी फैमिली के ही हेलीकॉप्टर है। अमेरिका के द्वारा इन हेलीकॉप्टरों को नेवी के frigate, destroyer, cruiser, fast combat ship, amphibious assault ship, loitering combat ship और एयरक्राफ्ट कैरियरों के ऊपर डिप्लॉय करने के लिए बनाया गया था। और ये helicopter anti submarine warfare, anti surface warfare, naval special warfare, search and rescue, combat search and rescue, vertical replenishment और मेडिकल एवोकेशन जैसे रोल को निभा सकता है। दोस्तों, देखा जाए तो एम एस सिक्सटी हेलीकॉप्टरों के कई तरीके के वेरिएंटों का इस्तेमाल दुनिया के बड़े बड़े देशों के द्वारा किया जा रहा है, जिनमें Australia, Brazil, Denmark, Greece, Israel, Japan, South Korea, Saudi Arabia, Singapore, Spain, Taiwan, Thailand और टर्की के अलावा अमेरिका भी शामिल है। और इन हेलीकॉप्टरों के अगर खासियत को देखा जाए तो इसे फ्लाई करने के लिए तीन से चार क्रू मेंबर का आवश्यकता होता है, जबकि इसका कैपेसिटी केबिन में टोटल पांच क्रू मेंबर का है। ये स्लिंग लोड में करीबन 2700 किलोग्राम के पेलोड को कैरी कर सकता है, जबकि इसका इंटरनल कैपेसिटी 1900 किलोग्राम है। कुल मिला के ये 3032 किलोग्राम के पेलोड लेने का क्षमता रखता है। हेलीकॉप्टर के अगर आकार को देखा जाए तो ये करीबन 19.71 मीटर लंबा मतलब 64 फीट 8 इंच लंबा है और चौड़ाई इसका करीबन 5.23 मीटर मतलब 17 फीट 2 इंच है। इसका एम्प्टी वेट 6895 किलोग्राम और ग्रॉस वेट 8055 किलोग्राम है, जबकि maximum take off weight 10,433 kilogram है। इसमें दो General Electric T seven hundred G E four zero one C turboshaft engine का इस्तेमाल हुआ है, जिसका क्षमता 1410 किलोवाट है। इसके मेन रोटेटर का डायमीटर 16.36 मीटर मतलब 53 फीट 8 इंच है, जबकि इसके मेन रोटेटर के एरिया 210.17 मीटर स्क्वायर या फिर कहे तो 2262 स्क्वायर फीट के आसपास है। हेलीकॉप्टर के अगर परफॉर्मेंस को देखा जाए तो इसके मैक्सिमम स्पीड 270 किलोमीटर पर आवर और रेंज करीब करीब 450 नॉटिकल माइल मतलब 830 किलोमीटर है, जबकि इसके सर्विस सीलिंग 12,000 फीट मतलब 3700 मीटर और rate of climb 8.4 metre per second या फिर कहे तो 1650 फीट पर मिनट है। हथियार के रूप में इसमें मार्क 46, मार्क 50, मार्क 54 जैसे टॉर्पेडो को कैरी किया जा सकता है, जबकि इसके अलावा ये AGM 114 Hellfire missile, AGM 119 Penguin missile को कैरी कर सकता है। कुछ नए वेरिएंटों में AGR 20 advance precision killed weapon system भी कैरी किया जा सकता है, जबकि इसके अलावा इसमें M sixty machine gun या फिर M two forty machine gun या फिर जी ए you sixteen ए या G A U seventeen A mini gun को कैरी किया जा सकता है। Rapid airborne mine clearance system के लिए इसमें मार्क 44 मोड 0 30 मिलीमीटर के कैनन को भी लगाया जा सकता है। कुल मिला के फायर पावर में इस तरीके के हेलीकॉप्टर के पास जो क्षमता है वो दुनिया के किसी अन्य इस क्लास के हेलीकॉप्टर के पास नहीं है। इवन चाहे तो इसे बिना हथियारों के मल्टीपर्पज रोल में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।